नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand Cm Hemant से अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान की मुलाकात। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने Ranchi में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। इस दौरान पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी मौजूद रहे। दिल्ली के सीएम केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ विभिन्न दलों से समर्थन जुटा रहे हैं। वह राष्ट्रीय स्तर पर मुहिम चला रहे हैं। इनके अलावा मौके पर Jharkhand से राज्यसभा सदस्य महुआ मांझी, दिल्ली से राज्यसभा सदस्य संजय सिंह एवं राघव चड्ढा, दिल्ली सरकार के शिक्षा मंत्री आतिशी मार्लेना एवं दिल्ली विधानसभा के सदस्य विनय मिश्रा भी उपस्थित थे। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए सीएम केजरीवाल ने कहा है कि मोदी सरकार की तानाशाही ऑर्डिनेंस के खिलाफ हैं। इस अध्यादेश के खिलाफ Jharkhand के लोगों का दिल्ली को समर्थन मिला है। उन्होंने दिल्ली की सेवाओं के नियंत्रण पर केंद्र सरकार के अध्यादेश पर कहा, आज हेमंत सरकार से लंबी चर्चा हुई। उन्होंने हमें संसद के अंदर और संसद के बाहर पूरा समर्थन देने का आश्वासन दिया है। सहायक आचार्यों की नियुक्ति का रास्ता साफ, जल्द होगी बहाली। धनबाद में 1105 पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी, जल्द ही इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। दरअसल जिला शिक्षा विभाग ने मुख्यालय को इन पदों को भरने के लिए याचना भेजा है। शिक्षा पदाधिकारी ने कहा है कि हमने रिक्त पदों की भर्ती के लिए नवंबर माह में ही याचना भेजी थी। अब इनकी बहाली का रास्ता भी साफ हो गया है। जैसे ही राज्य मुख्यालय से नियुक्ति का आदेश आता है, वैसे ही इस दिशा में काम शुरू कर दिया जाएगा। गौरतलब है कि राज्य मुख्यालय से सहायक आचार्यों की नियुक्ति के लिए सभी जिलों से रिक्त पदों की नियुक्ति मांगी गई थी। इसके बाद जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जिलावार आरक्षण रोस्टर तैयार करने का भी निर्देश सभी स्कूलों को दिया गया था। बता दें कि धनबाद की तरह ही Jharkhand के सभी जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होनी है। जेएसएससी ने उत्पाद सिपाही के पाँच सौ तिरासी पदों पर निकाली वैकेंसी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने उत्पाद सिपाही के पाँच सौ तिरासी पदों पर नियुक्ति के लिए गुरुवार से ऑनलाइन आवेदन जमा करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अभ्यर्थी 30 जून की मध्य रात्रि तक आवेदन दे सकेंगे। 2 जुलाई तक परीक्षा शुल्क का भुगतान और फोटो हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 4 जुलाई तक लिंक उपलब्ध रहेगा। वहीं 6 जुलाई से 8 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थी का नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी व मोबाइल नंबर को छोड़ किसी भी अशुद्धि प्रविष्टि को संशोधित करने के लिए पुनः लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें, वर्ष 2018 के विज्ञापन संख्या चार बाई दो हज़ार अठारह के तहत आवेदन देने वाले अभ्यर्थी की अधिकतम उम्र सीमा की गणना के लिए संदर्भ में तिथि को संशोधित किया गया है। न्यूनतम उम्र सीमा की गणना के लिए 1 अगस्त 2023 की संदर्भ तिथि होगी, जबकि अधिकतम उम्र सीमा की गणना के लिए 1 अगस्त 2019 तिथि निर्धारित है।
तीन दिवसीय Jharkhand दौरे पर जेडीयू प्रदेश प्रभारी अशोक चौधरी। Jharkhand में जेडीयू खुद को विस्तार करने के लिए जी जान से जुट गया है। जनता दल यूनाइटेड के सभी नेता Jharkhand के विभिन्न जिलों में जाकर कार्यकर्ताओं से मुलाकात कर रहे हैं। आगामी चुनाव में जनता दल यूनाइटेड को एक मौका देने की अपील भी कर रहे हैं। इसी के मद्देनजर Jharkhand जेडीयू के प्रभारी सह बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी अपने तीन दिवसीय दौरे को लेकर शुक्रवार को Ranchi पहुंचेंगे। बता दें, Ranchi पहुंचने के बाद प्रदेश प्रभारी अशोक चौधरी अपने सभी नेताओं के साथ मुलाकात एवं चर्चा करेंगे। पहलवानों के समर्थन में सड़क पर उतरे वाम दल के कार्यकर्ता। देश भर में पहलवानों का मामला तूल पकड़ा हुआ है। प्रदर्शन कर रहे कुश्ती पहलवानों के समर्थन में सभी विपक्षी पार्टियां एकजुट होकर भाजपा के सांसद बृजभूषण का विरोध करते नजर आ रहे हैं। इसी के मद्देनजर गुरुवार को राजधानी Ranchi में भी भाकपा माले की किसान समिति और ट्रेड फेडरेशन के मजदूर नेताओं ने कुश्ती पहलवानों के समर्थन में विरोध प्रदर्शन किया। सभी किसान नेता और मजदूर नेता भाकपा माले के नेतृत्व में राजधानी के अल्बर्ट एक्का चौक पर एकजुट हुए, जहां पर उन्होंने केंद्र सरकार से भाजपा सांसद बृजभूषण पर कार्रवाई करने की मांग की है। Jharkhand के वरिष्ठ मजदूर नेता शुभेंदु सेन ने कहा है कि भाजपा सांसद बृजभूषण ने जिस प्रकार से देश का मान सम्मान बढ़ाने वाली कुश्ती खिलाड़ियों का शोषण करने की कोशिश की, वह अन्याय है। गैंगस्टर अमन का दो बीजेपी नेता से संबंध। पुलिस की रिमांड में कुख्यात गैंगस्टर अमन साह ने कई बड़े खुलासे किए हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अमन साह ने बयान दिया है कि Ranchi के दो बीजेपी नेता के उसके गैंग से संबंध हैं। बता दें, कुख्यात गैंगस्टर अमन साह ने पुलिस रिमांड पर बेहद सनसनीखेज खुलासे किए हैं। अमन ने अपने बयान में पुलिस को यह भी बताया है कि Ranchi में रहने वाले भाजपा नेता रमेश सिंह और लीलेश्वर महतो उसके सहयोगी हैं। अमन ने अपने बयान में यह भी बताया है कि रमेश सिंह के कहने पर ही बिल्डर अभय सिंह के कार्यालय में सुजीत सिन्हा ने फायरिंग करवाई थी। रमेश सिंह भाजपा प्रदेश कार्यकारिणी के सदस्य भी हैं। वहीं ललेश्वर महतो Ranchi जिला ग्रामीण के कोषाध्यक्ष हैं। धर्म बदलने का दबाव नहीं झेल पाई नाबालिग। Ranchi जिले के खलारी थाना में एक नाबालिग किशोरी ने अपने मुस्लिम पति द्वारा मतांतरण का दबाव दिए जाने पर आत्महत्या कर ली है। उड़ीसा धौड़ा गांव में बुधवार रात करीब नौ बजे लड़की ने जब आत्महत्या की तो उसके माता-पिता और आरोपित पति गोलू अंसारी भी मौजूद था। बता दें, परिवार के लोग पूजा को फांसी के फंदे से उतारकर स्थानीय सीसीएल के सेंट्रल अस्पताल ले जाए, जहां से मृत बताया गया। सूचना पाकर खलारी थाना की पुलिस भी वहां पहुंची और गोलू अंसारी को हिरासत में ले लिया है। दुष्कर्म मामला में बीजेपी का अल्टीमेटम, दोषियों को करे अरेस्ट। गिरिडीह के बिरनी के बेदापहरी की मैट्रिक पास नाबालिग छात्रा के साथ दुष्कर्म के बाद साक्ष्य छुपाने व हत्या करने की नीयत से कुएं में फेंक देने के मामले में चार दिन बाद भी पुलिस पोस्टमार्टम रिपोर्ट का बहाना बनाकर सीधे चुप्पी साधी है।
पुलिस दावा कर रही है कि इस कांड में जो भी लोग शामिल हैं उन्हें पुलिस जल्द गिरफ्तार करेगी। हालांकि अब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने से भाजपाइयों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। भाजपाइयों का कहना है कि पुलिस पदाधिकारियों को मशाल जुलूस निकाल एक अल्टीमेटम दिया गया है। 24 घंटे के अंदर अगर इस हत्याकांड के मुख्य अभियुक्त कैफ रजा के दो सहयोगियों आशिक अंसारी व फारूक अंसारी को गिरफ्तार कर पुलिस जेल नहीं भेजती तो भाजपाई जिला मुख्यालय से लेकर सदन तक आंदोलन करने को बाध्य होगी। अस्पताल में लगने वाली सिरिंज का इस्तेमाल कर रहे नक्सली। Jharkhand के घोर नक्सल प्रभावित पश्चिमी सिंहभूम जिले में करीब पाँच माह से सुरक्षा बलों के हजारों जवान नक्सलियों की टोह में इस भीषण गर्मी में जंगल जंगल घूम रहे हैं। वहीं दूसरी ओर नक्सली भी सुरक्षा बलों को बड़ा नुकसान पहुंचाने के लिए जंगल में अपने सुरक्षित ठिकानों को घात लगाए बैठे हैं और नए नए प्रयोग कर सुरक्षा बलों को अपने जाल में फंसाने की भी भरकस कोशिश कर रहे हैं। बता दें, जिले के कोल्हान वन क्षेत्र के घनघोर जंगल में नक्सली छत्तीसगढ़ की तर्ज पर direction bomb, pressure bomb, booby trap और इम्पैक्ट के बाद अब सिरिंज आईडी बम का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। 31 मई को पुलिस को सर्च ऑपरेशन में एक सिरिंज आईडी मिला है। बिजली विभाग का सहायक लिपिक पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। Jharkhand में चाईबासा विद्युत विभाग के प्रमंडल कार्यालय के सहायक लिपिक शंभू कुमार को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने गुरुवार को पाँच हजार रुपये घूस लेने के आरोप में गिरफ्तार किया। सहायक लिपिक ने झीक पानी के सागर हेस्सा से सेटलमेंट के नाम पर पाँच हजार रुपये की घूस की मांग की थी। सागर हेस्सा यह रकम देने को तैयार नहीं था। घूस का पैसा नहीं देने पर सहायक लिपिक छह माह से उसे कार्यालय का चक्कर लगवा रहा था। इससे परेशान होकर सागर हेस्सा ने 10 दिसंबर 2022 को एसीबी थाने में शिकायत की थी। पीड़ित ने बताया था कि होलर मशीन और आटा चक्की चलाने के लिए गलत ढंग से सिक्योरिटी मनी के रूप में इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये जमा किए थे, जबकि उतना पैसा जमा नहीं करना था। जेएसएससी में नगरपालिका सेवा के लिए निकली वैकेंसी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की नियुक्ति 2023 का विज्ञापन जारी कर दिया है। इसके तहत नौ सौ इक्कीस पदाधिकारियों की नियुक्ति होगी। इसके लिए इच्छुक उम्मीदवार 20 जून 2023 से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 19 जुलाई के मध्यरात्रि तक है, जबकि परीक्षा शुल्क का भुगतान 21 जुलाई तक कर सकते हैं। वहीं फोटो हस्ताक्षर अपलोड करने की आखिरी तारीख 23 जुलाई 2023 है। इन सभी पदों पर नियुक्ति के लिए अलग अलग शैक्षणिक योग्यता रखी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप जेएसएससी यानी कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की आधिकारिक वेबसाइट देख सकते हैं। धन्यवाद।